BHEL, जिसका फुल फॉर्म है भारत हेवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड, आज जो इंडस्ट्रियल में आते हैं एक कंपनी हेवी इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट, और ये एक मिड कैप कंपनी है और इसमें इन्वेस्टमेंट एक हाई रिस्क कैटेगरी में आते हैं। जब भी कंपनी का रिजल्टमेंट डेट आएगा उससे पहले दिन आप एक कंपनी से निकल जाइए। क्यों मैं ऐसा कह रहा हूं? अब इसका ट्रेंड को देखिए। क्वार्टर टू का जो रिजल्ट अनाउंसमेंट हुआ वो टाइम में कंपनी का स्टॉक प्राइस दो परसेंट गिर गया। क्वार्टर थ्री का रिजल्ट जब अनाउंसमेंट हुआ तब एक कंपनी का स्टॉक नाइन परसेंट गिर गया। और क्वार्टर फोर का रिजल्ट जब अनाउंसमेंट हुआ तब एक कंपनी लगभग ट्वेंटी परसेंट तक गिर गया है। तो इसलिए मैं आपको कह रहा हूं, जब भी कंपनी का रिजल्ट अनाउंसमेंट रहेगा वो डेट का पहले दिन आप इससे निकल जाइए। इसलिए मैं आपको कह रहा हूं कि कंपनी का रिजल्ट का साथ ये कंपनी का स्टॉक प्राइस का ट्रेंड जो है वो नीचे के तरफ है। लास्ट महीना में BHEL कंपनी का पर रेटिंग एजेंसी का जो रिपोर्ट है वो बोल सकते हैं कि एक कंपनी का स्टॉक प्राइस का पर एक बम बन के गिरा है। दोनों रेटिंग एजेंसी है केयर एंड क्रिसिल, दोनों ने एक कंपनी का रेटिंग को डाउनग्रेड किया है और केयर डबल ए से केयर डबल ए माइनस में लेके आए, वहीं पे क्रिसिल डबल ए नेगेटिव से CRISIL double A minus negative में लेके आए हैं। और ये दोनों रेटिंग के चलते कंपनी का जो लॉन्ग टर्म बैंक फैसिलिटी है वो भी बहुत ज़्यादा असर पड़ सकता है, उसको बहुत ज़्यादा मुश्किल हो सकता है। उसी के ऊपर एक कंपनी का रेटिंग जो है दिया गया है। और सिर्फ के सिर्फ रेटिंग एजेंसी नहीं, ब्रोकरेज हाउस ने भी एक कंपनी का तो स्टॉक प्राइस का जो टारगेट दिया है वो देख के आप चौंक जाएंगे। कोई कोई तो इसको 55% तक नीचे एक्सपेक्ट कर रहा है। ब्रोकिंग हाउस का अगर माने जैसे कि मोतीलाल ओसवाल, उन्होंने टारगेट एक्सपेक्ट कर रहा है फोर्टी रुपीज का आसपास में। कोटक इंस्टीट्यूशनल इक्विटी, उन्होंने टारगेट एक्सपेक्ट कर रहा है थर्टी फोर रुपीज का आसपास में। फोर्टी एट रुपीज का एक्सपेक्ट कर रहा है निर्मल बांग ने। तो तीनों का जो टारगेट आप देख पा रहे हैं, सबसे नीचे का टारगेट जो है वो थर्टी फोर रुपीज, जो फिफ्टी फाइव परसेंट तक एक कंपनी का स्टॉक प्राइस को ला सकता है। रेटिंग एजेंसी और उसके साथ ब्रोकरेज हाउस दोनों मिलके जो डाउनग्रेड और टारगेट नीचे की तरफ दिया है वो इसलिए कि एक कंपनी का क्वार्टरली अर्निंग्स को अगर देखेंगे तो लगातार इस कंपनी का अर्निंग्स जो है नीचे की तरफ आया है और इसलिए ये दोनों मिलके BHEL कंपनी को भेल से भेलपुरी बना दिया है। अब आते मेरा एनालिसिस के ऊपर। तीन महीने का चार्ट आप अगर देखेंगे, जो क्वार्टर फोर का रिजल्ट आया था उसके बाद जो गैप डाउन ओपन हुआ था, मतलब नीचे की तरफ लगभग 62 से लेकर 63 रुपीस तक लो किया था, उसके बाद से कंपनी का प्राइस कभी 70 रुपया पार नहीं हो पाया। तो जब तक ये कंपनी का प्राइस 70 रुपया पार नहीं होगा तब तक ये जो गैप है ये गैप भरपाई नहीं होगा, और ये जब भरपाई हो जाएगा तो आपको शायद फिर से 80 रुपीस के आसपास में एक कंपनी का टारगेट देख पाएंगे।
तो एक कंपनी का प्राइस एट्टी रुपीज तक जाएगा कि नीचे की तरफ फिर से फोर्टी रुपीज तक आ जाएगा, तो ये परफॉर्मेंस किस तरह से देगा मैं अभी इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। इसमें ये तो पता चल गया है कि साठ रुपया जो है इसका ये सपोर्ट जोन है। पहला पॉइंट, क्वार्टरली अर्निंग को अगर आप नजर डालेंगे तो इसमें जितना सारे क्वार्टरली परफॉर्मेंस आप देखेंगे तो हर परफॉर्मेंस कोविड नाइनटीन लॉकडाउन का दौरान देखने को मिलेगा, जिसका असर एक कंपनी का जो सेल्स परफॉर्मेंस है उसका ऊपर जाके गिरा है। लास्ट अगर मार्च 20 से आप अगर देखेंगे, मार्च 21 मतलब ईयर ऑन ईयर अगर देखेंगे तो आपको यहाँ पे, यहाँ पे जो सेल्स है वो आप देखने को मिलेगा। कंपनी का जो मार्च 20 का जो सेल्स था वो था 5000 करोड़ का आसपास में, और वहीं पे आप मार्च 21 का अगर देखेंगे तो सात हजार एक सौ इकहत्तर करोड़ के आसपास में आपको सेल्स सिर्फ देखने को मिलेगा, और जिसका परसेंटेज आप खुद देख पा रहे हैं 42% का आसपास इंक्रीज हुआ है। वहीं पे अगर ईपीएस को अगर देखेंगे मार्च 20 को, तब आपको 4.41% देखने को मिलेगा। लेकिन यही अगर मार्च 21 का अगर ईपीएस देखेंगे तो आपको सिर्फ के सिर्फ माइनस टू पॉइंट नाइन सेवन देखने को मिलेगा। और आगे चल के जिस तरह से वैक्सीनेशन ड्राइव हो रहा है तो हमको लगता नहीं है कि आगे चल के लॉकडाउन और ज्यादा एक्सटेंशन होने वाला है या आगे चल के फुल लॉकडाउन होने वाला है। तो हमको लगता है कंपनी का जो सेल्स परफॉर्मेंस जो है वो बहुत हद तक आगे चल के इंप्रूव होने वाला है, जो एक कंपनी का स्टॉक प्राइस को इसका एक ट्रिगर बन सकता है। और ऐसे भी कंपनी का जो लॉस आप देख पा रहे पंद्रह सौ तैंतीस करोड़ जो लास्ट ईयर में हुआ था मार्च 20 का हिसाब से, वही अगर मार्च 21 का हिसाब से अगर देखेंगे तो लॉस वहां पे बहुत ज्यादा कम हो गया, मतलब कम से कम 500 करोड़ का आसपास में लॉस जो है कम हुआ है। और ये देख के ये पता चलता है कि इसका ट्रेंड जो है वो पॉजिटिव की तरफ जा रहा है। कंपनी फ्यूचर ऑप्शन में भी है, तो 9 जुलाई का हिसाब से ओपन इंटरेस्ट वैल्यू जो है, जो स्पॉट प्राइस अभी 66.45 है और स्ट्राइक प्राइस को अगर देखेंगे तो पुट का जो सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट वैल्यू आपको देखने को मिलेगा वो 60 रुपये का आसपास में है। और वही अगर कॉल ऑप्शन का अगर आप देखेंगे तो उसका स्ट्राइक प्राइस 70 रुपीस में सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट है। और ऐसे भी 66 से लेकर 65 से लेकर 68 तक एक कंपनी का अंदर कॉल ऑप्शन में बहुत ज्यादा ओपन इंटरेस्ट है। तो इसका मतलब यही है कि बाजार भी एक्सपेक्ट कर रहा है कि कंपनी का स्टॉक प्राइस नीचे की तरफ नहीं ऊपर की तरफ जाने का चांसेस ज्यादा है। और कंपनी का स्ट्रॉन्ग पॉइंट कहां पे वो भी आप देखिए, coal, hydro, nuclear, gas and solar energy. Solar power energy कम में कंपनी का कैपेबिलिटी कितना है वो आप अभी इस रिपोर्ट में देखिए। फ्लोटिंग सोलर ईपीसी हिसाब से अगर देखें तो इंडिया में BHEL कंपनी का सबसे बड़ा प्लेयर हिसाब माना जाता है। और वही हिसाब से अगर देखेंगे तो वेस्ट बंगाल मुर्शिदाबाद डिस्ट्रिक्ट में सागर दिघी थर्मल पावर प्रोजेक्ट का जो तीन तो रॉ वाटर पॉन्ड्स है उसमें एक कंपनी फ्लोटिंग सोलर प्लांट जो है उसमें डेवलप कर रहा है। और सिर्फ इतना ही नहीं, उसके साथ साथ इलेक्ट्रिक व्हीकल का जो मिशन सामने आ रहा है 2030 का अंदर, तो वही सबसे अगर देखें तो सोलर चार्जर का जो स्टेशन है वो बनाने के लिए भी सरकार ने BHEL कंपनी को ऑफर किया है और उसमें भी BHEL कंपनी जो है मेक इन इंडिया का तरफ से वो इसमें काम कर रहा है। तो इस सब मिलकर अगर देखें तो कंपनी का पास जिस तरीके से ऑर्डर बुक है और जिस तरीके से सोलर पैनल के ऊपर ग्रीन एनर्जी के ऊपर काम कर रहा है, तो हर चीज़ को देखते हुए मुझे लगता है कि कंपनी का स्टॉक प्राइस नीचे की तरफ 45 कम और ऊपर की तरफ 80 देखने को मिल सकता है। मुझे लगता है कि एक सत्तर रुपया का जो गैप है वो कंपनी का स्टॉक प्राइस बहुत अच्छा से फिलअप कर सकता है। और ऐसे भी अगर गिरना होता, जो जिस तरह से मार्केट कुछ दिन का अंदर करेक्शन दिया है, तो स्टॉक प्राइस अगर कमजोर होता तो मुझे लगता है कि कंपनी का स्टॉक प्राइस इस करेक्शन में पचपन रुपये का आसपास में आपको देखने को मिल जाता है। लेकिन जब वहाँ पे आया नहीं है तब हमको लगता है कंपनी का स्टॉक प्राइस बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है और हमको लगता है कि कंपनी का स्टॉक प्राइस एट्टी रुपीज़ का आसपास में बहुत जल्दी जा सकता है। तो यही था मेरा वीडियो, हर चीज़ का एनालिसिस किया हूँ। पसंद आया लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय।